हे गाइस welcome और welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुर्ती की लंबाई बढ़ाने के लिए एक बहुत ही सिंपल से बॉर्डर का design. इस design को बनाने के लिए मैंने सलवार के फैब्रिक में से तकरीबन साढ़े पाँच इंच चौड़ा कपड़ा काट लिया था और इसे मैंने बीच में से फोल्ड कर लिया। अब इसके किनारे पर मैंने इस तरह की एक लेस अटैच की है। ये प्लेन फैब्रिक आप थोड़ा ज़्यादा चौड़ा भी ले सकते हैं, लेकिन मुझे तकरीबन तीन से चार इंच लंबाई बढ़ानी थी, इसलिए मैंने इतना ही चौड़ा फैब्रिक लिया है। इसके किनारे पर मैंने इस तरह की ट्रायंगल्स वाली लेस अटैच की है। इस लेस के बिल्कुल सेंटर में मैंने सिलाई लगाई है। लेस का कुछ हिस्सा तो कपड़े के नीचे दब जाएगा और सिर्फ आधा हिस्सा बाहर की तरफ नज़र आएगा। अब इस बॉर्डर के दूसरी तरफ अटैच करने के लिए मैंने इस तरह की लेस ली है। ये थोड़ी सी हैवी लेस है और मेरे कमीज़ में गोल्डन कलर का प्रिंट किया हुआ है, तो मैंने गोल्डन कलर की लेस ली है। तो इस तरह से हमें इस लेस को अटैच करना है और लेस अटैच करते हुए इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ये जो फैब्रिक है इसे हमें ज़्यादा नहीं खींचना, नहीं तो बॉर्डर में बल पड़ जाएंगे। तो इस तरह से बॉर्डर को तैयार करने के बाद हम इसे अच्छे से प्रेस कर लेंगे और इसे मैंने मेजर करके देखा है तो तकरीबन साढ़े तीन इंच चौड़ा बॉर्डर बनकर तैयार हुआ है। अब कमीज़ के आगे हमें इस बॉर्डर को अटैच करना है। तो ये देखिए, कमीज़ का ये गला पहले से ही बना हुआ था, तो इसके साथ मैचिंग लेस का इस्तेमाल करके ही मैंने बॉर्डर का design भी क्रिएट किया है। घेरे पर इस तरह से एक पट्टी पहले ही लगी हुई थी, तो इसके नीचे मैंने इसे बढ़ा के लगाया है। ये ट्रायंगल्स वाली जो लेस मैंने यहाँ पर लगाई थी, इसका आधा हिस्सा मैंने इसके नीचे ही दबा दिया इस तरह से, और सिर्फ हाफ ट्रायंगल्स जो हैं यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। ये देखिए, बिल्कुल सफाई से हमें इस बॉर्डर को इसके नीचे लगाना है। इसके पिछली तरफ जो धागे नज़र आ रहे हैं उनके ऊपर मैंने इंटरलॉक कर लिया था। आप चाहें तो पिछली तरफ पाइपिंग भी कर सकते हैं ताकि पिछली तरफ भी धागे विजिबल ना रहें। एक्स्ट्रा बॉर्डर को मैंने काट लिया है और इसके साथ ही तैयार हो गया है बॉर्डर का ये सुंदर सा design, जिससे कि हमारे कमीज़ की लंबाई भी साढ़े तीन इंच तक बढ़ गई है। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आपको मेरे सभी वीडियोस की अपडेट सबसे पहले मिल सकें। साथ ही आप मुझे Facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। इसी तरह के और वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर विज़िट करें। Thank you for watching. Bye bye.